जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग? स्वागत है आप सभी का आप ही के यूट्यूब चैनल iPaperclasses में। होप सो दोस्तों आप सभी अच्छे होंगे और Result का तो काफ़ी बच्चे इंतज़ार कर ही रहे हैं जिनके अच्छे नंबर बन रहे हैं, बट जिनके अच्छे नंबर नहीं बन रहे हैं दोस्तों वो दोबारा से मेहनत करना स्टार्ट कर दो, क्योंकि जो आपकी प्रिपरेशन है ना, जो आपने इतनी मेहनत की है वो दोस्तों आगे कोई भी जल्दी ही रिसेंटली कोई एग्जाम होगा उसमें आप सभी के लिए बेनिफिशियल रह जाएगी, ठीक है, उसमें आप सिलेक्शन लेकर चले जाओगे। तो चलिए गाइस, मैं आप सभी को एक बड़ी अपडेट बताने वाला हूँ, one of the most important जो आप सभी को जाननी ज़रूरी है। एक तो कट ऑफ के बारे में काफ़ी बच्चों की कमेंट आई है कि सर कट ऑफ कब आएगी, कैसे आएगी, आएगी भी नहीं आएगी, तो ये क्वेश्चन काफ़ी बच्चों का आया है। प्लस में दोस्तों मैं आप सभी को दिखाने वाला हूँ कि फाइनल मेरिट किस तरीके से जारी होती है और उसमें कैसे चेक करना होता है कि आपको मेरा रोल नंबर कहाँ है या दोस्तों अकॉर्डिंग टू डीओबी आपको चेक करना है, किस तरीके से चेक करना है, ठीक है। एंड थर्ड ये है कि 21 जून को आप सभी का Result आएगा कि नहीं आएगा, ये कंफर्म है या नहीं, ठीक है। अब काफ़ी बच्चों ने दोस्तों बताया था प्लस में पहले 6 जून को Result आ जाएगा, क्योंकि यूनिट पर बताया गया था उनकी। बट दोस्तों अभी रिसेंटली जो चेंज होकर बताया जा रहा है कि 21 जून, जो दोस्तों प्रेडिक्शन है, काफ़ी बच्चे बता रहे थे कि सर 21 जून पर अब डिले हो गया, चेंज हो गया है, तो 21 जून तक आप सभी इंतजार करना। बाकी दोस्तों मैं आप सभी को लेकर चलता हूँ ऑफिशियल वेबसाइट की तरफ एक बार, क्योंकि दोस्तों जो, जो भी कुछ होने वाला है ना वो सारा आपका यहीं होने वाला है, ठीक है। कोई भी अगर AOC अपडेट देता है, आप दोस्तों इधर उधर के नोटिस पर मत जाना कोई भी बच्चा कि हाँ सर ये नोटिस वायरल हो रहा है, ये ऐसे हो रहा है और ये हो गया और ये हो गया, इन सभी चीज़ों को ध्यान ना देते हुए जो भी आपको अगर कोई भी दोस्तों नई अपडेट आती है सीधे के सीधे यहाँ पर जाना या दोस्तों हमारी वीडियोस का इंतजार करना। जैसे को ऑफिशियल और ऑथेंटिक अपडेट हो गया आप सभी को iPaperclasses तुरंत अपडेट कराएगा, क्योंकि आप सभी मेहनत के साथ दोस्तों हमारे साथ बने हुए थे। सॉरी फॉर that, ये थोड़ा सा भी ज़्यादा ही दिक्कत कर रहा है, कोई बात नहीं, बट चलिए मैं आप सभी को दोस्तों फाइनल मेरिट दिखा देता हूँ एक बार। और कट ऑफ के बारे में बच्चों मैं आप सभी को बता दूँ गाइज, ये है आप सभी की फाइनल मेरिट। इस टाइप से आप सभी की फाइनल मेरिट एक लिस्ट जारी होगी। अब ये दोस्तों क्या है, ये एक फाइनल लिस्ट है, ठीक है। यानी कि बच्चों आप सभी को मैं प्रॉपर बताना चाहूँ तो कितनी सीट है बच्चों आप सभी की, सत्रह सौ तिरानवे के आसपास सीट है, ठीक है। ओ कलर चेंज कर ले, चलो कोई बात नहीं। सत्रह सौ तिरानवे सीट है, तो ये बच्चों ये नहीं होने वाला है कि दो गुना बच्चे पास किए जाएंगे या दोस्तों चार गुना बच्चे पास किए जाएंगे, तभी आप सभी, सभी ने उम्मीद लगा रखी हो, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है बच्चों। जितनी सीट है ना सत्रह सौ तिरानवे सीट है, तो केवल सत्रह सौ तिरानवे ही बच्चे पास किए जाएंगे, केवल उन्हीं को ही जो बच्चे सिलेक्टेड होंगे सत्रह सौ तिरानवे की लिस्ट में होंगे उन्हीं की ये लिस्ट जारी की जाएगी, उन्हीं के रोल नंबर की लिस्ट जारी की जाएगी, कुछ इसी तरीके से। क्योंकि ये ओल्ड फायरमैन की मैं आप सभी को फाइनल मेरिट दिखा रहा हूँ बच्चों, चेक कर सकते हैं आप सभी, क्वालिफाइंग लिस्ट ऑफ सिविलियन, ठीक है, एओसी का रिक्रूटमेंट का ये बच्चों, ये यूनिट इन साउथर्न जो कमांड पोस्ट फायरमैन, क्योंकि पहले फायरमैन की वैकेंसी निकली थी 2021 के आसपास, सॉरी 2018 या 21 के आसपास, उस टाइम के बच्चों लिस्ट है, ठीक है। अब इसमें बच्चों चेक क्या करना है आप सभी को, एक तो रोल नंबर इन्होंने मेंशन कर रखा है, प्लस में दोस्तों अकॉर्डिंग इन्होंने आपकी कैटेगरी भी मेंशन कर रखी है।
आप यूआर से हैं या ओबीसी से हैं या बच्चों आप सभी एससी से हैं या एसटी से हैं, तो इसमें मेंशन होगा, आप सभी चेक करना अच्छे से, ठीक है। आगे लिख रहा है एफआरएम यानी कि फायरमैन। अब जैसे दोस्तों ट्रेड्समैन होगा वहाँ पे टीएम लिखा होगा आप सभी के, ट्रेड्समैन मेट, क्लियर है ना। जैसे दोस्तों यहाँ पर एफआरएम लिखा है फायरमैन, यानी कि यहाँ पर लिखा होगा ट्रेड्समैन मेट, क्लियर है ना। आगे बच्चों फिर इन्होंने स्लैश करके आप सभी की डीओ भी दे रखी है, क्लियर है। आगे बच्चों ये जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस है वो इन्होंने मेंशन कर रखा है। फिर उसके आगे दोस्तों आप सभी का क्या है, रोल नंबर इन्होंने मेंशन कर रखा है, ठीक है। अब जो भी दोस्तों लिस्ट जारी होगी ना, आप उसमें दोस्तों सीधा साइड में ही जो सर्च बार होता है वहाँ पर जाकर आप सभी अपना रोल नंबर डालना। आप सभी का यदि दोस्तों सिलेक्शन हुआ होगा, आशा करते हैं दोस्तों सभी का सिलेक्शन हो जिन्होंने वास्तव में मेहनत की है, ठीक है। जो दोस्तों इसके लिए डिज़ायरेबल है या दोस्तों हक है उनका कि हाँ भाई मैंने इतनी मेहनत की है और मेरा सिलेक्शन होना चाहिए, तो उनको जॉब मिलनी भी चाहिए दोस्तों, हम भी क्या प्रे करते हैं, ठीक है। बाकी दोस्तों मैंने आप सभी को लिस्ट दिखा दी है। और दोस्तों कट ऑफ की बात करूँ तो कट ऑफ बच्चों इसमें जारी नहीं होती है, इस बात को ध्यान रखना बस। ये दोस्तों जो कट ऑफ के ऊपर प्रॉपर वीडियो बनाई गई थी वो इसलिए बनाई गई कि ताकि बच्चों को अंदाजा लग जाए कि हाँ भाई इतने के अप्रोक्सीमेट जाएगी ही जाएगी। क्योंकि दोस्तों पिछली बार जो बच्चे हमारे साथ मटीरियल असिस्टेंट में जुड़े हुए थे उनमें से काफ़ी बच्चे ऐसे थे जिनके नंबर दोस्तों क्या 110 के आसपास भी थे, ठीक है। बट दोस्तों उनका सिलेक्शन नहीं हुआ। और जो दोस्तों हमने बताया था कि 120 के आसपास मेरिट जाएगी, कंफर्म है, तो वही दोस्तों हुआ है। इसी वजह से बच्चों उस बच्चे का नंबर भी नहीं आया, हालांकि उसके जो नंबर बन रहे थे वो 110 के आसपास बन रहे थे, ठीक है। समझ में आ गया ना सभी को। और दोस्तों जनरल कैटेगरी से वो बच्चा बिलोंग करता था यूआर से, और यूआर की मेरिट मेरे अकॉर्डिंग दोस्तों हमने पहले बताया था कि 120 के आसपास जाएगी, तो वही बच्चों हुआ है, ठीक है। अब ऐसे ही दोस्तों इस बार भी होने वाला है, समझ में आ गया सभी को। तो ये मत सोचना कि हाँ भाई मेरे 100 सर ने कट ऑफ बताई थी, ये बताई थी, वो बताई थी। कट ऑफ तो हालांकि जारी नहीं होगी, बट आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि हाँ भाई मेरे इतने नंबर बनने, अगर मेरा नहीं आया तो यानी कि कट ऑफ हाई गई है, सिंपल सी बात है, क्लियर है ना। बाकी दोस्तों कोई क्वेरी हो तो कमेंट करना, हम ज़रूर से आप सभी का जवाब देंगे। और वैकेंसी दोस्तों आप सभी की एक और बड़ी आ चुकी है किसमें, मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस में, जिसका दोस्तों जल्दी ही फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो जाएगी। बहुत ही बेस्ट वैकेंसी है दोस्तों आप सभी के पास मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस में ज्वाइन होने का, और हालांकि एओसी से दोस्तों बेहतर ही है बहुत ज़्यादा, ठीक है। और सिलेबस बच्चों बिल्कुल सेम है, क्योंकि इसमें भी वो दोस्तों किसकी मेट की ही वैकेंसी निकली हुई है, ट्रेड्समैन मेट की ही, तो बहुत ही बेस्ट चांस है। सिलेबस एकदम सेम है, मेट की ही वैकेंसी है बच्चों, इस बात को भी ध्यान रखना, ठीक है। जैसे AOC fireman tradesman mate है ना, उसी तरीके से दोस्तों इसमें भी ट्रेड्समैन मेट की वैकेंसी है, और सबसे ज़्यादा बच्चों मेट में ही है पाँच हज़ार के आसपास। तो गोल्डन चांस है आप सभी के पास, क्योंकि आप सभी ने पहले से ही प्रिपरेशन कर रखी है। बस दोस्तों आप सभी चैनल से बने रहना, शेयर करते रहना, और जैसे ही दोस्तों फुल नोटिफिकेशन आएगा एमईएस का, बता रखा है कि 10 जून के आसपास इसकी वैकेंसी जारी हो सकती है, प्रोबेबिलिटी है पूरी पूरी 75%, तो 10 जून तक का इंतजार करते हैं जैसे ही दोस्तों, और कंफर्म है कि जून में आप सभी का इसका दोस्तों नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। तो तैयार है ना बच्चों, इसके हमने प्रीवियस ईयर पेपर भी करा दिया है, नोटिफिकेशन भी डाल दिया है, और बाकी दोस्तों क्लासेस भी जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा तुरंत ही आप सभी का शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा। पहले की तरह ही क्लासेस होंगी, टॉप लेवल की क्लासेस होंगी, कुछ नया बेहतर करने की कोशिश करेंगे इस बार, ठीक है। तो धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।